नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। 2 अक्टूबर यानी महात्मा गांधी की जयंती। आज जन्म हुआ था महात्मा गांधी का और आप देखिए सोशल मीडिया पर जो नफरती गैंग है, जो देश को और विदेश को एक ही छवि दे रहा है, वह छवि यह दे रहा है कि सोशल मीडिया पर ट्रेंड करवाया जा रहा है गांधी जी के हत्यारे नाथूराम गोडसे को जिंदाबाद कह के, उन्हें अमर कहकर। और शायद यह तस्वीर बता रही है कि 2014 से लेकर अब तक जिस तरह की नफरत की खेती बोई गई है, उसकी फसल हम सबके सामने है। गांधी जयंती हो या गांधी का शहादत वाला दिन 30 जनवरी, इन दोनों दिनों पर यह पूरा जो नफरती गैंग है देश भर में, वह याद करता है गांधी के हत्यारे को। और यह सबसे बड़ा सवाल है कि जो नया भारत मोदी जी बना रहे हैं, उसमें गांधी के आगे वह नमन तो करते हैं, सर तो झुकाते हैं, जी ट्वेंटी पर जब लोग आते हैं तब वहाँ जाते तो हैं, लेकिन उनके भक्तगण, उनकी जो लंबी कतार है, वह जानबूझकर बार-बार छलनी करती है गांधी और गांधी की विरासत को। इसी क्रम में देखिए 2 अक्टूबर को मोदी जी ने राजस्थान में क्या भाषण दिया। वह चुनावी टूर पर हैं, 5 विधानसभाओं में चुनाव होने हैं और इसके ब्रांड एम्बेसडर, ब्रांड प्रचारक हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। राजस्थान पहुंचकर जब वह भाषण दे रहे हैं गांधी जयंती पर, तब वह नफरत और हिंसा की बात कर रहे हैं। वह जिक्र दिलाते हैं उदयपुर में हुई एक बर्बर हत्या की घटना को, और इस आधार पर वह एक बार फिर खुलेआम हिंदुओं को भाजपा के लिए वोट देने के लिए उकसाते हैं, कहते हैं कि हम आएँगे तो दंगा नहीं होगा।
दंगाई हो, अपराधी हो, उसे भाजपा सरकार ही ठीक कर सकती है और ये हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है।
मोदी जी, यह जो उदयपुर की घटना है, इसके डिटेल्स तमाम लोगों के पास उस समय भी आए थे। मैं इन डिटेल्स में जाना नहीं चाहती, लेकिन एक इशारा जरूर करना चाहती हूँ कि उस समय भी इन हत्यारों का आपकी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के साथ जो कनेक्शन है, जो तस्वीरें उस समय सोशल मीडिया पर आई थी, जो आपको इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रही हैं, इनका भी ज़िक्र कीजिए। लेकिन मेरा मानना साफ़ है कि नफरत के आधार पर, लिंचिंग के आधार पर और हिंदुओं को डराकर, वोट मांगकर आप Gandhi को शर्मिंदा कर रहे हैं आज। इसी क्रम में देखिए दो अहम चीज़ें जिनका ज़िक्र करना बेहद ज़रूरी है। हम सब जानते हैं भारतीय जनता पार्टी की जो भोपाल से सांसद हैं प्रज्ञा ठाकुर, वह जिस तरह से Gandhi के हत्यारों का गुणगान करती हैं, नाथूराम गोडसे का गुणगान करती हैं, और उस समय जब ये मामला सामने आया था तब मोदी जी ने कहा था कि वे कभी भी प्रज्ञा ठाकुर को दिल से माफ़ नहीं कर पाएँगे। मोदी जी, लेकिन हमने देखा नहीं कि प्रज्ञा ठाकुर को बतौर सजा आपने क्या किया। कोई उनके खिलाफ कार्रवाई हुई हो ऐसा कहीं नहीं दिखाई देता। हर संसद के सत्र में वो वैसे ही आती हैं। और वहीं इससे आगे बढ़कर जो नफरत की पूरी टीम आपने तैयार की है, जिसने नई संसद को तक कुलुषित किया है, रमेश बिधूड़ी जो भाजपा के सांसद हैं, दिल्ली से सांसद हैं, वह जब सदन के भीतर दूसरे सांसद दानिश अली पर अनगिनत आरोप लगाते हैं, आतंकवादी से लेके तमाम गंदे शब्द इस्तेमाल करते हैं, तब भी मोदी जी आप उनके बारे में एक शब्द नहीं कहते। सजा तो छोड़िए, आप उन्हें इनाम के तौर पर राजस्थान में ज़िम्मेदारी देते हैं, इनाम देते हैं। आज निश्चित तौर पर हम आपसे यह सवाल पूछेंगे कि Gandhi को जब आप याद करते हैं तो हमारे लिए और पूरी दुनिया के लिए Gandhi प्रेम, अहिंसा, सद्भाव का एक प्रतीक है। और देखिए मोदी जी, आपने जो ब्रिगेड पैदा की है उसमें एक तरफ़ रमेश बिधूड़ी जैसे सांसद हैं, दूसरी तरफ़ अनुराग ठाकुर हैं, गोली मारो का नारा लगाते हुए प्रज्ञा ठाकुर तो हैं ही, और ऐसी लिस्ट बहुत लंबी है जो ऊपर से लेकर नीचे तक काम कर रही है। आज Gandhi को याद करते समय देश को यह बताने की ज़रूरत है कि जो इस तरह के अनगिनत जगहों पे लिंचिंग की घटनाएँ हो रही हैं, मुसलमानों को और ईसाइयों को निशाने पे लिया जा रहा है, उसमें आप Gandhi को किस तरह से याद करेंगे और दुनिया जब देख रही है तब लिंचिंग करने वाली इस मानसिकता के खिलाफ आप अपनी चुप्पी तोड़ेंगे या नहीं। दर्शकों को भी देखना चाहिए। यह नूपुर शर्मा हम सब जानते हैं ऑप इंडिया किस तरह से नफरत फैला रहा है और आज यह ट्वीट करती हैं, dear Hindu, today is the day you are doomed, यानी प्रिय हिंदू, आज ही वह दिन है जिसमें आप बर्बाद हुए थे। तो गांधी को इस तरह से आप, आपके भक्तगण और जिनको आप फॉलो करते हैं वह सोशल मीडिया पर याद कर रहे हैं और यह बताने की जरूरत नहीं है कि आज की तारीख में किस तरह से ऑर्गेनाइज्ड होकर नाथूराम गोडसे को ट्रेंड करवाया जा रहा है। और एक बात और जो बहुत खास है, आप गांधी जी से कितना प्रेम करते हैं और उनको किस तरह से बड़े से पोस्टर में एक छोटा सा कद आपने दे दिया है और अपना बड़ा कद कर दिया है, यह हम सब देख रहे हैं। चाहे जितने गांधी स्मारक हों, गांधी दर्शन हो या खादी ग्राम उद्योग ही क्यों ना हो, लेकिन एक बात जो बहुत जरूरी है बात करना, आपने बहुत ही सोचे समझे ढंग से महात्मा गांधी को सिर्फ और सिर्फ सफाई और स्वच्छता में तब्दील कर दिया। 2014 से लेकर 2023 तक गांधी यानी गांधी को याद करना यानी झाड़ू उठाना। और देखिए कितना दिलचस्प है यह वीडियो, बहुत ध्यान से देखेंगे तमाम दर्शक, क्योंकि इससे पता चलता है कि यह झाड़ू लगाने की कला दरअसल मोदी ब्रांड कला है। इस बार आप एक यूट्यूबर के साथ सफाई करते हुए दिखाई दिए और देखिए नीले नीले दस्ताने पहने जिस तरह से आपने और उन्होंने मिलकर सफाई उठाई, सफाई की जिसमें आप बार-बार उठाने वाले को भी अपनी तरफ कर रहे हैं, यानी गंदगी कितनी है हम सब देख रहे हैं मोदी जी। लेकिन दिक्कत यह है कि यह वीडियो जो दूसरा वीडियो है उसे भी जब दर्शक देखेंगे तो पता चलेगा कि संसद के भीतर और बाहर जो गंदगी है उसे साफ करने के लिए तमाम लोग चेहरे पे मास्क तो लगाए हुए हैं और ऐसे झाड़ू लगा रहे हैं आगे पीछे होकर जैसे झाड़ू ना हो गया, फोटो खिंचवाने का एक नया शगल हो गया। और निश्चित तौर पर ये जो सारी फोटो शूट्स हैं यह दरअसल देश भर में सफाई कर्मचारियों का अपमान है, क्योंकि इस तरह से देश के किसी भी कोने में इंक्लूडिंग आपकी संसद कोई सफाई कर्मचारी ऐसे सफाई नहीं कर सकता। मैं बिल्कुल साफ-साफ शब्दों में कहना चाहूंगी कि महात्मा गांधी को जिस तरह से आपने सिर्फ और सिर्फ झाड़ू में तब्दील किया है, तमाम पोस्टर और बैनर में, यह दरअसल बहुत सुनियोजित कोशिश है आपकी कि प्रेम पर बात ना करनी पड़े, सद्भाव पे बात ना करनी पड़े, भाईचारे पे बात ना करनी पड़े, ताकि लोग ये भूल जाएं कि महात्मा गांधी ने बाकी कुछ किया हो ना किया हो, उनकी तमाम बातों के लिए आलोचना होती रही है, हम सब करते रहे हैं। सिर्फ एक जो उनका क्रेडेंशियल है, वह सबसे बड़ा क्रेडेंशियल है प्रेम का, सौहार्द का। जिस समय देश जल रहा था, उस समय जलते सुलगते देश को शांत करने का काम, साहसिक काम गांधी ने किया। लेकिन आप देखिए, गांधी को आपने उस तरह से पूरा का पूरा व्हाइट वॉश कर दिया उनके योगदान पर। आज की तारीख में गांधी यानी झाड़ू, और सिर्फ झाड़ू नहीं, गांधी यानी झाड़ू लाइट कैमरा एक्शन के साथ, और यह गांधी का अपमान है। गांधी जयंती पर एक अहम डेवलपमेंट, एक अहम योगदान Bihar की नीतीश सरकार ने किया। उन्होंने गांधी को याद करते हुए आज जातिगत जनगणना जो उन्होंने राज्य में कराई, उसे, उसके आंकड़े को पब्लिक डोमेन में डाला, उसे सार्वजनिक किया, और यह बहुत अहम कदम है भारतीय राजनीति का। और शायद गांधी को याद करते हुए यह कदम उठाना एक परिपक्व राजनीतिक की निशानी है। अब देखिए, यह जो आंकड़े हैं यह क्या बता रहे हैं कि पिछड़ा वर्ग 63%, दलित आदिवासी 21 फीसदी, जनरल 16 फीसदी, और इसमें पिछड़ा वर्ग में जो उसकी कैटेगरीज हैं वह अलग-अलग हैं। पिछड़ा वर्ग 27, अत्यंत पिछड़ा वर्ग 36, अनुसूचित जाति 19 फीसदी, अनुसूचित जनजाति यानी आदिवासी 1.6, और जनरल कैटेगरी के जो लोग हैं वह 15.5% है। और यह जारी करते हुए इस संदर्भ में आरजेडी के लीडर लालू प्रसाद यादव ने जो कहा वो बहुत अहम है। उन्होंने कहा कि आज गांधी को याद करते हुए हम यह जारी कर रहे हैं क्योंकि यह न्याय की एक नई परिपाटी होगा। और साथ ही साथ उन्होंने यह भी दांव खेला है कि 2024 में जब इंडिया की सरकार बनेगी यानी विपक्षी गठबंधन की, तब इसी पर बड़े पैमाने पर जातिगत जनगणना देश भर में कराई जाएगी। यानी एक बार फिर ओबीसी और ओबीसी की कितनी संख्या है जिसे कांग्रेस नेता राहुल गांधी बार-बार सदन के भीतर और बाहर दोहरा रहे हैं, उसकी बात हो रही है। और अंत में एक अहम वीडियो, एक अहम सवाल जो इस समय पूरे देश को मथ रहा है, वह है ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर। जिस तरह से देश की राजधानी दिल्ली ने देखा, लाखों की तादाद में लोग यहाँ पहुँचे, वे तमाम लोग जो सरकारी कर्मचारी हैं, वे सिर्फ एक मांग कर रहे हैं कि हमें नई पेंशन नहीं चाहिए, हमें पुरानी पेंशन स्कीम चाहिए, क्योंकि इसी से हम एक सम्मानजनक जीवन जी सकते हैं। मोदी जी, जिस समय आप चुनावी प्रचार यात्रा में निकले हुए हैं और अनगिनत जगहों पर करोड़ों रुपए के पैकेज की घोषणा कर रहे हैं और कई जगह तो नफरत नफरत के आधार पर ध्रुवीकरण की भी कोशिश आपकी पार्टी कर रही है, उस समय ध्यान दीजिए, एक तरफ खड़ा हुआ है मुद्दा जातिगत जनगणना का और दूसरी तरफ ओल्ड पेंशन स्कीम। यह एक ऐसा सवाल है, ऐसा सुलगता हुआ सवाल है जिसे किसी भी बहाने से, किसी भी झुंझुने से दबाना बुझाना मुश्किल होगा मोदी जी आपके लिए। शुक्रिया।